Hello and welcome friends, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल smart study with M K में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं तीन बहुत ही स्पेशल Models के बारे में। वैसे तो Models की संख्या टोटल थर्टीन है, बट हम आज may, might एंड Can के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। ये जो Can may might है, इसी तीनों के बारे में हम आज अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक ध्यान से देखिए, क्योंकि ये तीनों जो Models है ये हमारी डेली लाइफ के लिए काफ़ी यूजफुल है और हमें English बोलने में भी काफ़ी हेल्प करता है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इसे स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि can, may and might का जो यूज है वो किसी काम को करने के सेंस में आता है। जैसे कि मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊं तो मान के चलिए कि कोई काम है, जैसे गाना एक काम है तो वह गा सकती है, यहाँ पर लास्ट में सकती है आ गया। सीता पढ़ सकती है, पढ़ना एक काम है। वरुण तैर सकता है, तो तैरना एक काम है। गोलू जीत सकता है, कोई चीज़ जीत सकता है ना, विन। तो जैसे राम लिख सकता है, तो कोई भी काम जो है वो करने के सेंस में इसका प्रयोग होता है। यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है कि अगर इस तीनों का मीनिंग सकता है, है अगर इस तीनों का मीनिंग एक ही है, सकता है, देखिए यहाँ पर जो मैंने एरो बनाया है इसका मतलब ये हुआ कि Can का भी हिंदी हो गया सकता है, May का भी हिंदी हो गया सकता है, Might का भी हिंदी हो गया सकता है। तो हमको एक बात समझ में नहीं आया कि ये जो जो लोग English बनाए थे वो लोग क्या पागल थे जो तीन तीन बना के चले गए। यानी कि सकता है जब तीनों का हिंदी एक ही था तो भाई एक ही बनाते ना, एक ही लास्ट में helping verb की तरह लगा देते तो बात खत्म था। जैसे मैं मान के चलिए यहाँ पर सकता है का कोई एक रहता तो आराम से बन जाता, लेकिन इन लोगों को तो क्रांतिकारी करना था कुछ, तो इसीलिए इन्होंने तीन बनाया। लेकिन जब तीन बनाया है तो इसका कोई ना कोई रीज़न होगा और बहुत ही वाद विवाद हुआ था, उसके बाद तीन बना था। इसी को आप बहुत ही गहराई से समझिए, आपको याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप ये समझिए कि जिन लोगों ने English बनाया उन लोगों ने क्या सोचा और कैसे इसको बनाया, उस तरह से आप सोचिए और आप भी एकदम ऐसे पढ़िए जैसे कि लगे कि आप खुद ही English को बना रहे हैं। चलिए इसे बहुत ही डीपली समझते हैं। तो फ्रेंड्स, आप किसी भी काम को कर सकते हैं, इसमें जो है पॉसिबिलिटीज़ कितनी है। जैसे कि मान के चलिए सकता है तो बहुत सारे सेंटेंस के लास्ट में आएंगे। जैसे मैं यहाँ पर कुछ लिखता हूँ, जैसे कि राम प्रधानमंत्री बन सकता है। अगर ये चीज़ लिखा हुआ है तो क्या ये संभव है? अरे भाई, राहुल गांधी पचास साल के हो गए, अभी तक पीएम नहीं बन पाए हैं और हम यहाँ पर लिख दिए हैं कि राम प्रधानमंत्री बन सकता है, तो क्या यह संभव लगता है आपको? नहीं, ये चीज़ संभव तो मुझे नहीं लगता है, बहुत ही कम चांस है, बहुत कम। अब जैसे कि मैं यहाँ पर लिख सक लिखा हूँ कि सीता पढ़ सकती है। अरे भाई, सीता पढ़ेगी नहीं पढ़ेगी हम क्या जाने, हम उसका ठेका थोड़ी ले रखें। तो इसका फिर भी पढ़ने का बात है तो लगभग फिफ्टी परसेंट चांस है कि वो पढ़ लेगी।
और जैसे मैं यहाँ पर लिखा हूँ कि मैं पढ़ सकता हूँ, तो भाई मैं पढ़ूंगा कि नहीं पढ़ूंगा ये तो मैं अपनी गारंटी लूँगा, क्योंकि मैं तो अपने बारे में ना बोल रहा हूँ, तो मैं पढ़ सकता हूँ, इसका मतलब है कि भाई मैं पढ़ सकता हूँ, 90% चांस है, या फिर 90 क्या 100% चांस है कि मैं पढ़ सकता हूँ, मैं English सीख सकता हूँ। अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए तो मैं 100% गारंटी लेता हूँ कि can may might आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चलिए एक जगह इसको फ्रेमिंग करते हैं और बढ़िया से समझते हैं। तो दोस्त मैं आपको यही समझाना चाहता हूं कि सकता है का तीन मीनिंग इसलिए बनाया गया क्योंकि किसी भी काम को करने की पॉसिबिलिटीज़ तीन तरह से होती है। जैसे कोई भी काम है, अगर वो 100% श्योर है, जैसे कि 100% या फिर 90% श्योर है ना, तो आप वहाँ पर Can लगाइए, ठीक है। सब्जेक्ट वगैरह कहीं आपको कुछ नहीं देखना, आपको काम देखना है कि क्या ये काम 100% श्योर है, तो वहाँ पर आपको Can लगाना है। May का यूज़ तब किया जाता है जब किसी काम में आप सस्पेंस में हो, यानी कि 50% श्योर हो, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। और Might का यूज़ तब करें जब आप बिल्कुल श्योर हो कि ये हो ही नहीं सकता है, भाई ये काम हो ही नहीं सकता। जैसे आज प्रधानमंत्री आपके घर रात में डिनर पर आएंगे, अब आप बताइए क्या आप इस बात से 100% श्योर हैं? नहीं, ये हो ही नहीं सकता है। अरे भाई आप राष्ट्रपति थोड़ी हैं जो आपके घर पे चले जाएंगे। May भी मत लगाइए क्योंकि आप 50% भी श्योर नहीं है। Might लगाइए, सीधा Might का यूज़ कीजिए क्योंकि आप श्योर हैं कि ये चीज़ पॉसिबल ही नहीं है, इसलिए आपको यहाँ पर Might लगाना चाहिए। तो चलिए हम कुछ एग्जाम्पल्स से समझते हैं कि कैसे कहाँ पर हमें क्या यूज़ करना है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम इसमें बात करते हैं कि वह गा सकती है। तो भाई वह गा सकती है, हम किसी लड़की के बारे में बोल रहे हैं, तो वो लड़की गाएगी कि नहीं गाएगी अब हम क्या जाने, बस हम अपना अंदाज़ा लगाएं कि वह गा सकती है। तो हम पूरा तरह से श्योर तो है नहीं, हमने उसका ठेका तो ले नहीं रखा है, तो हम यहाँ पर 50% श्योर है, तो 50% श्योर रहेंगे तो हम क्या लगाएंगे, May लगाएंगे बीच में का, है ना। जब हम 50% श्योर हैं तो May लगाएंगे। भाई हम 100% श्योर सिर्फ अपने बारे में हैं, हम अपने बारे में जानते हैं कि भाई हम ये कर सकते हैं, हम ये काम नहीं कर सकते हैं, है कि नहीं। लेकिन आप दूसरे के बारे में किसी का ठेका लेने की कोई ज़रूरत नहीं, तो प्लीज़ किसी दूसरे के बारे में ठेका लेने की कोशिश ना करें, वरना आपकी English गड़बड़ हो सकती है। अब हम बताते हैं सीता पढ़ सकती है। देखिए सीता पढ़ेगी कि नहीं पढ़ेगी, क्या वो सिलाई विलाई करने में रह जाएगी, अब वो तो उसका प्रॉब्लम है, तो यहाँ पर भी हम 50% श्योर हैं। वरुण तैरेगा कि नहीं, गोलू जीतेगा कि नहीं, राम लिखेगा कि नहीं, ये हम थोड़ी श्योर है। तो ये सब 50% यानी कि सस्पेंस वाला है। तो कहने का सेंस है दोस्तों, आप एक चीज़ गौर कर सकते हैं कि सबसे ज़्यादा सेंटेंसेस में May का यूज होता है, May का।
क्योंकि Can का यूज़ आप बहुत कम करेंगे और ख़ास करके सिर्फ अपने बारे में करेंगे, ठीक है, और दूसरे के बारे में तब करेंगे जब पूरा बढ़िया से श्योर हो। तो जैसे कि मैं अभी अभी मान के चलिए कि बहुत धूप उगा हुआ है और हम ये कहते हैं कि अब भी जस्ट बारिश हो सकती है, तो यहाँ पर Might लगेगा। क्यों Might लगेगा? क्योंकि यार ये जब धूप उगा है तो बारिश अभी जस्ट कैसे हो जाएगी, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा बादल छाया हुआ है तो हंड्रेड परसेंट श्योर है, तो Can लगाइए। यानी कि सिचुएशन और स्थिति के अनुसार ये बदल सकता है। अब हम यहाँ पर जो एग्जाम्पल लिए हैं मैं पढ़ सकता हूँ, अब इसे बना करके सीखते हैं कि कैसे Can का यूज होता है। जैसे मैं का स्पेलिंग है आई, मैं का क्या स्पेलिंग होगा आई, ठीक है दोस्तों। अब सकता है यानी मैं अपने बारे में बोल रहा हूँ, तो मैं अपने को लेकर के हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ, I am hundred percent sure that I can read. यानी कि यहाँ पर जो मैं पढ़ सकता हूँ लिखा हुआ है, यहाँ पर हम Can लगाएंगे, क्योंकि यार हम अपना तो गारंटी ले ही सकते हैं, हम तो पढ़ेंगे ही, हंड्रेड परसेंट श्योर है I am I can read. और पढ़ना का read, R E A N D. अब अगला बनाते हैं, सीता पढ़ सकती है। भाई हम अपना गारंटी ले सकते हैं, सीता पढ़ेगी कि नहीं वो हमें नहीं पता है, तो सीता का तो सीता हो ही जाएगा। अब यहाँ देखिए सकती है का हम भाई Can नहीं लगा सकते हैं, Can लगाएंगे तो हम उसका पूरा गारंटी ले रहे हैं, हम नहीं लेंगे गारंटी, हम सीधा May लगाएंगे, यानी कि I am fifty percent sure कि वो पढ़ेगी। किसी के बारे में आप कह सकते हैं फिफ्टी परसेंट श्योर, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। अब यहाँ पढ़ने पढ़ना का क्या हो जाएगा, आर ई ए डी। अब यह देखिए राम पीएम बन सकता है, राहुल गांधी जी पचास साल से वेट कर रहे हैं, पीएम नहीं बने हैं, और राम जी चले हैं पीएम बनने, तो राम अब पीएम बन सकता है। भाई ये पीएम वाली बात है, इसमें आप फिफ्टी परसेंट श्योर कैसे हो गए कि वो पीएम बन जाएगा, नहीं बन सकता है। तो यहाँ पर सीधा Might लगाइए, सीधा might, M I G H T might, and बनना का हो गया बी, एंड प्रधानमंत्री का हो गया पीएम। यहाँ पर जगह नहीं है, नहीं तो मैं प्राइम मिनिस्टर लिख देता। अब वह गा सकती है, वह गा सकती है भाई सी, पहले तो वह का लगाओ सी क्योंकि लड़की है। अब गा सकती है कि नहीं गा सकती है, हम कैसे उसका ठेका ले ले, इसलिए यहाँ पर May लगा देते हैं। अब गाना का हो गया सिंग, ठीक है दोस्तों, तो सी May सिंग, वो गा सकती है कि नहीं गाएगी जाके पूछ लो, हम फिफ्टी परसेंट श्योर हैं, हम बता दिए हैं। अब देखिए यहाँ पर है मैं अंदर आ सकता हूँ, तो अपने बारे में जो भी कहिएगा ना आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो गए कहिए, बिंदास आप अपने अपने बारे में जो भी कहिए आप Can लगाइए सी ए एन, क्योंकि मैं अपनी गारंटी तो ले ही सकता हूँ। तो I can हो गया। अब अंदर आना, तो आना का सबसे पहले चलेगा C O M E come and in का अंदर, ठीक है दोस्तों, I can come in, I can come in.
तो दोस्तों इस तरह से आप समझ गए कि पहले सब्जेक्ट आएगा, फिर can may might में से एक चीज़ आएगा, कोई एक चीज़, Can या मे या Might, इसमें से एक चीज़। उसके बाद जो है दोस्तों जो काम है वो काम आएगा, उसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा। तो इस तरह से ये बनता है। अगर आपको ये फ्रेमिंग नहीं पता है तो कमेंट कीजिएगा, किसी अन्य वीडियो में आपको ये चीज़ समझा देंगे। और दोस्तों यहाँ पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मैं आपको बताना चाहता हूँ, जैसे कि हमने बनाया कि मैं अंदर आ सकता हूँ का होता है I can come in, ये हुआ ना। लेकिन may might और जो Can है इसका सबसे ज़्यादा जो अच्छा यूजेज है वो है क्या वाले सेंटेंसेस में, यानी कि क्वेश्चन वाले सेंटेंसेस में कि क्या मैं पढ़ सकता हूँ, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, क्या मैं खेल सकता हूँ, क्या मैं जा सकता हूँ। अगर आप ये सीख लिए तो आपको बोलने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो चलिए इसे सीखते हैं। जैसे कि हमने यहाँ लिखा है मैं अंदर आ सकता हूँ, तो इसका मीनिंग क्या हो गया दोस्तों, I can come and in, ये चार हो गए। लेकिन अगर हम यहाँ पर क्या लगा देते हैं, अगर हम यहाँ पर क्या लगा देते हैं तो करना कुछ नहीं है, करना बस इतना है, ये जो Can है इसको जो आपने यहाँ पर रख रखा है इस Can को उठा के यहाँ लाइए और आई को सेकंड नंबर पे जाने दीजिए, बस इतना ही करना है। ठीक है, इतना ही करना है। Can को यहाँ पर आपको लाना है और आई को सेकंड नंबर पर भेज देना है, यानी जो Can हम बाद में लगा रहे थे वो अब हम पहले लगाएंगे। तो बन गया ये चीज़, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, और इसी में जब क्या नहीं था तो पहले आई आएगा फिर ये Can आएगा। अब यहाँ पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ सीखना है हमें कि क्या यहाँ पर हम Can लगाएंगे। हम बोल तो अपने बारे में ही रहे हैं, लेकिन क्या हम यहाँ पर Can लगाएंगे, अब हम इसे अगले पेज में समझते हैं। दोस्तों जैसे कि हमने किसी से पूछा कि सर क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, हमने किसी से पूछा कि सर क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, तो क्या हम उनसे Can लगा के पूछेंगे या फिर हम May लगा के पूछेंगे या फिर हम Might लगा के पूछेंगे। Can तो हंड्रेड परसेंट श्योर बताता है, है कि नहीं? अभी हमने कुछ देर पहले समझा कि Can हंड्रेड परसेंट श्योर चीज़ों को बताता है और May उसको बताता है जो फिफ्टी परसेंट श्योर हो। तो अब आप बताइए, आप किसी से परमिशन ले रहे हैं और आप कहिएगा कि sir can I come in, यानी अगर आप Can लगा दीजिएगा तो क्या होगा कि आप हंड्रेड परसेंट ये बोल रहे हैं कि सर क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, यानी कि आप मुझे परमिशन दीजिए चाहे नहीं दीजिए, हम तो घुसेंगे ही, क्योंकि आपने Can लगा दिया है, है कि नहीं? आप यहाँ गौर कीजिए, यहाँ जो आपने Can लगाया है तो यहाँ पर हंड्रेड परसेंट श्योर है ना आप कि आप अंदर घुसेंगे ही। लेकिन अगर आप यहाँ पर May लगा देते हैं, अगर आप यहाँ पर क्या लगा देते हैं दोस्तों, May लगा देते हैं, तो आप हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हैं, आप फिफ्टी परसेंट श्योर हो जाएंगे कि क्या मैं अंदर घुसूंगा या नहीं घुसूंगा। May लगाने से क्या हो जाएगा, फिफ्टी परसेंट श्योर। तो May जो है ना दोस्तों, ये आपको संस्कारी बनाता है। क्या बनाता है? संस्कारी। ठीक है दोस्त, May आपको क्या बनाता है? संस्कारी बनाता है। इसको हम मिटाते हैं।
तो अब हम इसका क्या बनाएंगे, अब हम यहाँ पर Can नहीं लगाएंगे, अब हम इसे May से स्टार्ट करेंगे, एम ए वाई May. फिर मैं का क्या हो जाएगा आई, और अंदर आना का कम और इन। आप सुनते भी होंगे स्कूल में बोला जाता है may I come in sir, may I come in sir. देखिए यहाँ पर Can लगाइएगा तो वो गलत नहीं होगा, यहाँ पर आप Can भी लगा सकते हैं, लेकिन आप तब लगाइएगा जब आप किसी छोटे आदमी से पूछ रहे हैं, आप अपने से छोटे आदमी से पूछ रहे हैं तो आप पूछिए तो, तो भी ठीक है, नहीं पूछिए तो भी ठीक है, Can लगाइए तो भी ठीक है, Might लगाइए, कुछ भी लगाइए तो भी ठीक है। लेकिन अगर आप किसी सीनियर पर्सन से पूछ रहे हैं तो आप प्लीज़ वहाँ पर Can नहीं लगाइए, May लगाइए, क्योंकि ये May जो है ये आपको संस्कारी बनाता है। ये May लगाना जो है आपको ये दिखाता है कि इस बंदे ने 50% श्योरिटी दिखाई है कि अगर हम परमिशन देंगे तो वो आएगा, नहीं देंगे तो वो चला जाएगा। तो यहाँ पर May का यूज़ सबसे बढ़िया क्या में होता है, कोई भी चीज़ किसी से लेना है, किसी का पेन लेना है तो कहिए कि may I take your pen, क्या मैं आपका पेन ले सकता हूँ। Take your P E N pen. आप इसका यूज़ बहुत ही अच्छे से कीजिए। May I take your pen, may I take your bicycle, may I take your biscuit, कुछ भी कीजिए, may I take your charger, may I take your mobile. तो इस तरह से आप Can may might का यूज़ कर सकते हैं। एक बार फिर से मुझे बताइए कि Can का यूज हम कितने परसेंट श्योर पे हैं, May का यूज हम कितने परसेंट श्योर रहेंगे तो करेंगे, और Might का यूज हम कितने परसेंट श्योर रहेंगे तो हम करेंगे। ये तीनों आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको याद है कि नहीं कि कितना परसेंट श्योरिटी पर आप ये लगाइएगा। और आप एक सेंटेंस बना के बताइए, मैं तैर सकता हूँ। इसका आप लोग प्लीज़ मुझे बना के बताइए। मैं आपको बता दूं तैरना का स्पेलिंग होता है S W I M swim, और मैं का स्पेलिंग होगा आई। तो आप अपने बारे में बोल रहे हैं तो आप मुझे बताइए कमेंट करके कि आप अपने बारे में Can लगाएंगे या May लगाएंगे या Might लगाएंगे। वैसे मैं आपको एक हिंट दे देता हूं दोस्तों कि आप अपना पूरी तरह से ठेका लीजिए, पूरी गारंटी लीजिए और यहाँ पर आपको जो लगाना है वो लगाइए। मैं आपको अभी नहीं बता सकता हूँ। तो मिलते हैं इसी तरह के वीडियोस को लेकर के। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर दबा लीजिए। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। Jay Hind, Vande Matram.